सभी को नमस्कार। आज अपन इस वीडियो में जानेंगे कि क्या रीज़न है कि विश्व की सबसे बड़ी कंपनियों के CEO भारत के ही लोग बनते हैं। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में।
कि इंडिया में कल को मेजर कंपनीज खड़ी हो। नाउ यहाँ पर क्वेश्चन ये आएगा कि इंडियंस ने किस तरीके से मैक्सिकन, अमेरिकन और प्रीटी मच दुनिया भर के लोगों को बीट कर दिया, अफ्रीकन को बीट कर दिया, जापानीज लोगों को, रशियंस को। किसी भी नेशनैलिटी की इतनी डोमिनेंस आपको नहीं मिलेगी दुनिया की टॉप कंपनीज में जितनी इंडियंस की है। तो इसका रीजन क्या है? देखो रीजन बहुत सारे हैं। नाउ सबसे बड़ा रीजन तो यहाँ पर मैं ये कहूंगा कि English language skills, English language skills matter करती है। जो चाइनीज लोग जाते हैं चाइना से यूएसए में, उनकी लैंग्वेज स्किल्स उतनी ज़्यादा डेवलप होती नहीं है जितनी इंडियंस की होती है। बहुत से इंडियंस हैं जो आराम से अपनी इंग्लिश और ज़्यादा एक्सेंट के हिसाब से इंप्रूव कर लेते हैं और आराम से अमेरिकन कॉर्पोरेट कल्चर में कम्युनिकेट कर पाते हैं, क्योंकि जब तक आप सामने वाले आदमी को अपनी बात सुनाओगे नहीं, बात नहीं कर पाओगे उससे प्रॉपरली, तब तक कैसे आप प्रमोशन पाओगे, कैसे आप कंपनी में अपने आइडिया शेयर करोगे। एक फैक्टर तो ये है। फिर एक और बहुत ही बड़ा फैक्टर है जो देखा गया है वेरियस कॉर्पोरेशंस में, परसवेरेंस। अब परसवेरेंस क्या होता है? परसवेरेंस होता है कि हार ना मानना, टिके रहना। ये बात इंडियंस में बिल्कुल मौजूद है और इसका मतलब ये नहीं है कि हम हार नहीं मानते, हम हारते नहीं है। कॉर्पोरेट कल्चर में इसका सिंपली मतलब ये है कि इंडियंस देखा गया है कि ज़्यादातर एक कंपनी के साथ ज़्यादा लॉयल रहते हैं बहुत ही लंबे समय तक। एक कंपनी के CEO बनने की वैसे काफ़ी रिक्वायरमेंट्स होती है, उनमें से एक बड़ी रिक्वायरमेंट ये भी है कि आप उस कंपनी के साथ बने रहें बहुत ही लंबे समय तक, स्पेशली जब आप एक इमिग्रेंट हैं, आप बाहर से आए हैं। वेरास देखा गया है कि रशियंस जब जाते हैं यूएस में काम करने के लिए तो एक टाइम पर बहुत सी कंपनीज चेंज करते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं एक जगह काम कर करके, चाइनीज लोगों के साथ काफ़ी प्रॉब्लम होती है। इंडियंस उस मामले में मेंटली बहुत ज़्यादा टफ है, वेट करते हैं, दे परसवियर और धीरे धीरे कॉर्पोरेट लैडर क्लाइंब करते करते ये CEO बन जाते हैं। इसका एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ। नडेला साहब आज के समय माइक्रोसॉफ्ट को लीड कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि रातों रात इनको कहीं से भी पकड़ के CEO बना दिया। ये दो दशकों तक माइक्रोसॉफ्ट में काम करते रहे, उसके बाद इनको CEO बनाया गया था। सुंदर पिचाई का एग्जाम्पल आप अगर देखो तो 2004 से लगातार गूगल में काम करते रहे, तब जाकर CEO बने। इंदिरा नूरी जी का एग्जाम्पल आप अगर देख लो, हालांकि आज के समय पेप्सिको की CEO ये नहीं रही है, मगर एक टाइम पर जब ये CEO बनी थी उससे पहले इन्होंने दो दशकों तक काम किया था पेप्सिको में, लॉयल्टी दिखाई थी कंपनी को। उसके अलावा एक बहुत ही बड़ा फैक्टर है ह्यूमिलिटी। जब तक एक ह्यूमन बीइंग में विनम्रता नहीं होगी, उसमें सीखने की इच्छा नहीं होगी, तब तक वो लाइफ में आगे बढ़ नहीं पाएगा। और जब ये ट्रेट आप टैलेंट के साथ, अपॉर्चुनिटी के साथ मिक्स कर देते हो तो बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। उसके अलावा एक और बहुत ही बड़ा फैक्टर है ईजियर अडेप्टेशन। ये बात जो चाइना का सरकारी मीडिया उसने कही थी 2018 में कि इंडियंस अडेप्ट बहुत ही आसानी से कर लेते हैं। चाइनीज नागरिकों को आप देखोगे, फॉर एग्जाम्पल एक हटके एग्जाम्पल दे रहा हूं आपको, अब चाइना के लोग आज के समय धीरे धीरे पाकिस्तान की जो की लोकेशंस हैं, वहाँ पे अपनी आबादी बढ़ा रहे हैं। ग्वादर के पास आप अगर देखो, बहुत से चाइनीज़ सेटलमेंट्स बननी स्टार्ट हो गई है और चाइना के लोगों को खुद का अपना एक स्पेस चाहिए होता है। इनकी अलग से कॉलोनी बनती है, वहाँ पे चाइनीज़ फ़ूड आपको मिलेगा, चाइनीज़ वाइन आपको मिलेगी, उसको लेकर अभी रिसेंटली प्रोटेस्ट भी हुआ था। जापानीज़ लोग इंडिया में आते हैं, आपको पता होगा जापानीज़ लोगों के लिए इंडिया में अलग से टाउन बन रहे हैं, वहाँ पे सिर्फ़ जापानीज़ लोग ही रहते हैं, उनका रहन सहन अलग ही होता है, तो उनको एक अलग टाइप का ही चाहिए होता है। तो ये आप कह लीजिए स्ट्रॉन्ग पॉइंट नहीं है, ये कमज़ोरी है कि ये घुल मिल नहीं पाते आराम से। इंडियंस का अलग ही हिसाब किताब रहता है, हम काफ़ी इजीली अडेप्ट कर लेते हैं, दूसरे के कल्चर को समझ लेते हैं, और ये एक बहुत ही बड़ा फैक्टर है इंडियंस के टॉप पे पहुँचने का। नहीं तो आप अगर सोच कर देखिए, जापान और यूएस के रिलेशंस बहुत अच्छे हैं, तब भी ना के बराबर बहुत ही मुश्किल आपको देखने को मिलेगा कि जापानीज लोग यूएस में गए हों और वो कॉर्पोरेट लैडर चढ़ के CEO या फिर कंपनी के जो प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है।